हलो माई डियाज टूइन शीव कर फिर से आपका स्वागत है और कंटेंपरेटी साउथ एशिया चेप्र का लास पार्ट जो डिसकस करना रहे गया था वो इस पार्ट में आपके साथ डिसकस करने वाला हूँ ये वीडियो जो है आपके बहुत इंपोर्डेंट होने वाला है क जो भी इस वीडियो के अंदर डिस्क्रिप्शन पार्ट है उसमें आपको लिंक मिल जाएगा तो यहां देखते हैं सबसे पहले इंडिया का अगर बंगलादेश के साथ लेते हैं तो बंगलादेश को लेकर इंडिया और बंगलादेश के बीच में कहां कहां वाटर को लेकर है इन दोनों के बीच में जो डिफ्रेंस है डिस्प्यूट है जिसकी वज़े से वो है इन दोनों पॉइंट को यानि जो गंगा और ब्रंपुतर का पानी है नदियों का पानी दूसरा क्या है बंगलादेश जो है वो डिनायल यानि इलीगल जो बंगलादेश की सरकार है या बंगलादेश की कुछ ऐसे ऑफिशल्स भी है जो इंडिया के अगेंस काम करने वाले इस्लैमिक फंडेमेंटलिस ग्रूप को हेल्प करते हैं तो ये इंडिया की गवर्नमेंट की कम्प्लेइन है नेक्स पॉइंट क्या है रिफ्यूजल टु यानि जो इंडियन सोल्जर्स को ये नोर्थ इस्टन स्टेट जैसे हमारा जो है बीच में कोरिडोर पड़ता है वो सारा का सारा 22 किलोमेंटर का है लेकिन इदर बंगलादेश की टेरिटरी आ जाती है और उपर निपाल की है तो अगर इंडिया को वहां से जाना है चलो थो इंडिया की सरकार चाहती है कि बंगलादेश की टेरिटरी से होकर अगर पाइपलाइन आ जाए तो हमारे लिए बड़ा हीजी हो जाएगा मैनमार से जो नेचरल गैस को लेना लेकिन ना तो बंगलादेश खुद हमें देता है ना बंगलादेश जो है मैनमार को हमें देने देता है क्योंकि वह एक रास्ता तो मिलना चाहिए तो यह कुछ कंप्लेइन है जो इंडिया की बंगलादेश की सरकार को लेकर है या बंगलादेश को लेकर है लेकिन बंगलादेश कहता है इंडिया को लेकर हमारे मन में कुछ टाउट से जैसे सबसे पहले इंडिया रीज रीजिनल बुली का मतलब क्या होता है कि जब एक पर्टिक्लर कंट्री एक रीजन के अंदर अपने आपको पावर्फुल शोग करती या अपनी पावर को शोग करती तो बंगलादेश का कहना है कि भारत जो है वो जोग्रफी में तो हमसे बड़ा है या मिलिटरी में भी बगवान चाने ऐसा है नहीं लेकिन बंगलादेश की सरकार का ये ऐसा मानने है फिर हो कहते है कि हमारी जो नैच्रल गैस है उसको भी एक्सेक्ट करने की कोशिश की गई है उसको भी हमसे छीनने की कोशिश की गई है और भारत सरकार को या भारत को लेकर उन्हें ने कहा है क यानि ये कहें कि बिलकुल unfair attitude है, उनका trade में लेकर जो है न, उनकी attitude बिलकुल ठीक नहीं है, तो ये points से जो इन दोनों सरकारों के बीच में disputes को लेकर थे, लेकिन कुछ है कैसी बाते भी हैं, जहां हम कहेंगे positivity के साथ, जैसे एक तो economic relations हमारे बड़े अच्छे हुए हैं, कहते ह the differences, we also have good relations over so many things, जैसे सबसे पहला है, हमारे दोनों देशों के बीच में रिलेशन, economic relations काफी अच्छे हुए है, फिर look for East policy जैसे इंडिया की है, उसमें इन दोनों देशों की जो आपस में मिलना बहुत चुरूरी है, तो 2014 में हम कदम बढ़ा चुके हैं, और Southeast Asia की तरफ अग कोई terrorist activities होती हैं, उसमें भी हमें थोड़ा control करना है, और दूसरा क्या है, broaden करना है, हमने area of cooperation further by identifying common threats and being more sensitive to each other, और दूसरे की जरूरत को समझते वे हमें और भी जादा cooperate करने हैं, तो यह तो था बंगलादीश को लेकर हम नेपाल की बात करें, तो नेपाल की बारे में क्या कहा कि देखो, cooperation का level तो हमें वहीं नजरा आ जाता है, कि दोनों देशों के बीच में संबंद ऐसे हैं, कि हमें नेपाल जाने के लिए वीजा की जरूरत नहीं है, लेकिन मैं आपको detail देता हूं कुछ और points के, तो let's see, नेपाल के साथ हमें क्या कुछ मिलता है, तो इसका मतलब क क्या हुआ कि हम लोग नेपाल विजिट कर सकते हैं बिना passport के, तो इसके लावा जो नेपाल को लेकर भारत की चिंता है, वो है नेपाल और चाइना के बढ़ते वे relations को लेकर भारत खुश नहीं, और दूसरी बात जो anti-Indian elements हैं, उनको लेकर भारत की सरकार खुश नहीं, कि देखो नेपाल की सरकार उन लोगों के लिए कुछ भी नहीं करती, जो भारत के गेंज कुछ प्लोटिंग करते हैं, या कुछ ऐसा डिसाइड करते हैं, जिससे भारत की सरकार को नुकसान हो, और इसके लावा जो anti, यह तो हो गया, इसके लावा जो most moment हुए हैं, नेपाल के नोर्थ में और आंधरापरदेश साउथ में, कहते हैं, इसका असर जो है, कहीं न कहीं next light moment का बढ़ने का खतरा हो जाता है, वहां से inspiration ले या कुछ भी होगा, उन दोनों के बीच में अगर आपसी बातचीत हो जाए, यह तो है भारत की सरकार की complaint against नेपाल, लेकिन नेपाल क की सरकार का एक वो है blame, और इसके लावा इंडिया ने नेपाल को एक landlocked country बना के रखती है, landlocked country का मतलब क्या होता है, कि चारो तरफ से territory है, तो भारत की सरकार जो है, उनको कोई रास्ता ने देती, जिससे वो sea route, उनका कोई बन जाए रास्ता बीच में, तो वो कहते हैं कि ये एक जिसकी बज़े से भारत सरकार की बज़े से हम landlocked country है, लेकिन इसके लावा कुछ ऐसी points भी हैं, जहां पर दोनों देशों के बीच में सहयोग भी हुआ है, corporation भी हुआ है, day by day, जैसे सबसे पहले एक तो trade, दूसरा है हमारा scientific corporation, जो है तीसरा है common natural resources को लेकर, हमारा जो इसके लावा एक point और है, वो है interlocking water management grids, interlocking water management grids जो है, यानि यह जो होता है, जैसे मैं electricity generation की बात कर रहा हूँ, इसी सही related है, कहते ही, दोनों देशों ने आपस में दूसरे के साथ मिलजुल के काम करने का decide किया है, और यह भी मानना है कि ऐसी भी उमीद की जाती है, कि जल अगर सबसे बड़ी problem रही है, तो वो सिरफ तामिल्स को लेकर रही है, कि देखो भारत की सरकार भी जादा time तक चुपने ही रह सकती, अगर भारत के जो तामिल लोग हैं, वो शिरलंका में political level पर पर परिशान हो रहे हैं, तो इसलिए उन्हों ने जैसे Indian Peace Keeping Force पे जी 1987 में, ज दोनों देशों के बीच में अब थोड़े relation stable हो रहे हैं, वैपार को लेकर हम लोगों उन्हें संभावनाएं बड़ी हैं, और भारत ने जैसे शिरलंका की help की है, सुनामी के वक्त, तो ये एक बहुत बड़ी बात है, और आज की रेट में भी अगर देखें, जैसे शिरलंक देता हूं भुटान के साथ, तो भुटान के साथ कोई ज़्यादा हमारा कहते है प्रॉब्लम नहीं है, बलकि भारत की सरकार भुटान की गवर्मेंट के लिए काफी thankful है कि जो इन्होंने gorillas group हुए हैं, उनको खदम करने में काफी help की है एंडिया की, और इसके लावा भारत के साथ भारत के relation है काफी warm and cordial है, और नवेंबर 1988 में कुछ जब Tamil mercenaries के ओपर attack हुआ या कुछ प्रॉब्लम होई तो शिलंका की तरफ से attack हुआ था, तो यहाँ पर जो भारत की सरकार ने air force अपनी भेज की जो है उस attack को थोड़ा सा रुकवा है था, और इंडिया के अगर आइलेंड की economic development और tourism industry की तरफ भारत ने काफी इनको cooperate कर है, इसके लावा अगर देखें कि इंडिया की तो आपस में कुछ प्रॉब्लम रही है, लेकिन जिसके मैं बात कर रहा था, कि यह कुछ देश जैसे यह नहीं है कि इंडिया के साथ ही इनको प्रॉब्लम है, हो सकता ह नेपाल और बंगलादेश की भी आपस में प्रॉब्लम हो, या बुटान और बंगलादेश की भी आपस में प्रॉब्लम हो, तो वो जो points है, हो मैं आपको यहाँ पर भी लिख के देता हूँ तो सबसे पहले हम बात करते हैं नेपाल और बुटान को लेकर आपस में क्या प्रोब्लम है देखो जो यहाँ पर एथनिक नेपाली है यानि बुटान का कहना है कि जो एथनिक नेपाली है वो बुटान में इंटर कर जाते हैं देखे सिंपल सी बात है नेपाल के लोग बड़ को रोहिंग्याज कहते हैं उनकी एंट्री में मार में हो रही है तो ये बात में मार को पसंद नहीं है तो इंडिया में भी आते हैं बहुत सारे और उसका इफेक्ट हमारी पॉपलेशन के उपर तो पड़ता ही है इसके लावा अगर देखें बंगलादेश और नेपाल का आप पसमें डिश्पिउट है लेकिन नेक्स पॉइंट बहुत इंपोर्टन है पीस और कोपरेशन में सबसे पहले देखी कि इंडिया की अगर बात करें इंडिया कहता है भी देखो यह लोग हमें कहते हैं हम इनको एक्स्प्लॉइट करते हैं नोट इन वन केस पर इनी केसे फि इन्होंने स्थापना की 1985 में South Asian Association of Regional Corporation की वो अलग बात है कि यह ज़्यादा अच्छे से चल नहीं पाया कुछ political pressure की वज़े से कहरेजी या कुछ इनकी political understanding कोई जो कमी थी उसकी वज़े से लेकिन फिर भी इन्होंने साफता साइन किया साफता क्या है South Asian free trade area है जिसका मतलब है कि आप South Asian country आपस में बिना किसी रोक्तों के वैपार करेए 2004 में साइन हुआ लेकिन ये effect में का बात है first chain 2006 में अब देखो बहुँ सारी country ऐसी है South Asian के मानती है कि इंडिया के लिए तो ये एक मौका है हमारी market में अपना रोब जुमाने का और में भी हम लोग जो है market से बिलकुल out हो जाएंगे बट इंडिया कहता है देखो मुझे से कुछ जादा फरक पढ़ने वाला है क्योंकि मेरे तो ओलरी जो यहां की तीन country हैं जिनके साथ मेरे relation है और वो कौन कौन सी country है वो सबसे बड़ी बात है कि शिरलंका के साथ हमारा ओलरी agreement है बुटान और नेपाल के साथ हमारा ओलरी agreement ह तो हमें कुछ जादा फरक पढ़ने वाला है नियसे पाकिस्तान के साथ अगर बात करें तो कहते हैं कि चाहिए जितने मर्जी reference रहे हैं लेकिन फिर भी इंडिया और पाकिस्तान की बीच में कुछ बातों को लोगे कर कोपरेशन वेरिया से सबसे पहला तो हमें कहेंगे कि भारत और पाकिस्तान के बीच में जो एक बस का चलना ही बहुत बड़ी बात होती है और यह बस जो है यह डैली से पाकिस्तान तक जाती है इसका मतलब क्या है कि लोगों का आना जाना और विजा बड़ी इसली दे दिये जाते हैं कोई ऐसा प्रॉब्लम नहीं है और भी कुछ कंट्री ऐसी हैं जो साउथ इशिया के ऊपर भी नज़र रखी में जैसे सबसे बहले तो हम चाइना की बात करेंगे इसके बाद यहां यूएस से के बारे में बता रखा है कि देखो नों को तो बहुत बड़ी मार्किट दिखती है पॉप्लेटिड एरिया है हम आपस में एक दूसरी के साथ अच्छे से सहयोग करके चले की बाहर की कोई एलियन पावर कोई फोरन पावर जो है वो हम पर इतनी हावी ना हो तो यूएस का और चाइना का थोड़ा सा है जो चाइना की स्ट्रेटेजिक पार्टनर्शिप जैसे पाकिस्तान के साथ से उकरते हैं और इसके लावए यूएस का देखे तो यूएस का भी यही है कि जो एकनॉमिक रिफोर्म हुए उसकी वज़े से यूएस का इधर आना थोड़ा इसी हो चुका है तो यह कुछ इंपोड़न्ट पॉइंट थे इस चेप्टर के जो मैंने आपके साथ डिसकस कि वाला हम बहुत इंपोड़न्ट प्वेशन से हैं तो कीपन वाचिंग तरन से क्लासिज एंड वेरी नाइस्टेए